Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि गणेश चतुर्थी वाले दिन आप लोग कैसे पूजा पाठ करें और उसका शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। देश भर में 13 सितंबर 2018 को गणेश चतुर्थी का त्यौहार धूमधाम से मनाया जाएगा। भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को पूरे भारतवर्ष में गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन घर में भगवान गणेश की स्थापना करी जाती है। आइए जानते हैं इसका pooja vidhi और महत्व। गणेश स्थापना का शुभ आरंभ करने के लिए शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट से शुरू होगा। उसके बाद दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक आप घर में गणपति की स्थापना कर सकते हैं। गणेश स्थापना से पहले पूजा की सारी सामग्री एकत्रित कर लें। पूजा के लिए चौकी, लाल कपड़ा, गणेश प्रतिमा, जल, कलश, पंचामृत, लाल कपड़ा, रोली, अक्षत, कलावा, जनेऊ, गंगाजल, सुपारी, इलायची, नारियल, चांदी का वर्क, सुपारी, लौंग, पंचमेवा, घी, कपूर आदि एकत्रित कर लें। सुबह स्नान के पश्चात लाल वस्त्र धारण करें। सही दिशा का चुनाव करके चौकी स्थापित करें। भगवान गणेश की स्थापना से पहले उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। उसके बाद उन्हें गंगा जल से स्नान कराने के बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर गणेश प्रतिमा को स्थापित करें। रिद्धि सिद्धि के रूप में प्रतिमा के दोनों ओर एक एक सुपारी भी रखें। उसके बाद स्थापना के पश्चात ganesh ji को सिंदूर लगाएं और चांदी का वर्क लगाएं। तत्पश्चात जनेऊ, लाल पुष्प, धूप, modak, नारियल आदि सामग्री से भगवान को अर्पित करें। उसके बाद आप भगवान श्री गणेश का मंत्र का जाप कर सकते हैं। उसके बाद फिर गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक जब तक भगवान गणेश घर में रहते हैं तब तक उनका एक परिवार की सदस्य की तरह ध्यान रखा जाता है। गणपति को 3 बार भोग लगाना अनिवार्य होता है एक दिन में। वैसे गणपति को modak का भोग रोजाना लगाना अनिवार्य होता है। ऐसा करने से गणेश भगवान की आप लोगों के ऊपर सदैव कृपा बनी रहेगी। अंत में ganesh visarjan होता है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।